Hello friends, welcome to my channel Ram technical help. So friends, इस वीडियो के अंदर मैं आपको bluetooth का जो ड्राइवर है उसको कैसे download करना है आपको Dell laptop के अंदर, तो हम लोग सब ये जानने वाले हैं। अगर आपको bluetooth का ड्राइवर चाहिए Windows 10 के लिए और आपके Dell laptop के अंदर आपको उसको इंस्टॉल करना है, वो कैसे करना है, हम लोग सभी इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो laptop, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो हर टाइप का आपको यहाँ पर वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपको bluetooth का ड्राइवर चाहिए आपके डेस्कटॉप के लिए या फिर laptop के लिए। तो आपको क्या करना है, कोई भी ब्राउजर ओपन करना है। जैसे कि मैंने एक ब्राउजर ओपन कर लिया है और यहाँ पर आपको टाइप करना है गूगल। गूगल आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद जो आपका जिस कंपनी का आपका laptop है तो वो हम लोग उसका ड्राइवर download करेंगे। उससे पहले अगर आपके पास सीरियल नंबर या मॉडल नंबर आपके laptop का नहीं है तो उसको आपको पहले निकालना कैसे है, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे, रन पर जाएंगे और यहाँ पर आपको एम एस इन्फो 32 टाइप करना है। ओके, नीचे की तरफ आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर आपको एम एस इन्फो 32 टाइप करना है। ओके बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो आपका laptop है उसकी सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। यहाँ पर जो आपका laptop है वो डेल का है और यहाँ पर जो आपका सिस्टम मॉडल नंबर है इसको आप नोट कर लीजिए, क्योंकि Dell laptop के लिए हम लोगों को यहाँ पर इसकी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हम लोग bluetooth का ड्राइवर डाल, download करने के लिए हमारा जो सिस्टम है उसका मॉडल नंबर चाहिए। ओके, तो यहाँ पर डबल फाइव सिक्स सेवन ये आपको याद रखना है। इसको मिनिमाइज कर देंगे। यहाँ पर आपको जैसे कि आपको Dell laptop के लिए ड्राइवर डाउनलोड करना है तो यहाँ पर हम लोग टाइप करेंगे Dell support S U double P O R T service. ठीक है, तो आपको यहाँ पर ये सर्च करना है और एंटर बटन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स इधर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर एक लिंक ओपन हो जाएगा। आपको क्या करना है, ड्राइवर्स एंड डाउनलोड पर क्लिक करना है। ओके, यहाँ पर ड्राइवर और डाउनलोड पर क्लिक करोगे तो आपको ये Dell laptop की डाउनलोड जो प्रोडक्ट है उसका लाइसेंस जो भी ड्राइवर है उस साइट पर लेके चला जाएगा। तो फ्रेंड्स इधर आप राइट साइड में देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो आपका laptop है उसका मॉडल नंबर उसने डिटेक्ट कर लिया है इस साइट ने, और यहाँ पर आपका जो सर्विस टैग है ये भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो हम लोगों को यहाँ पर इसकी ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि यहाँ पर इसने बोला है कि आपका जो Dell laptop है उसका मॉडल नंबर, प्रोडक्ट आईडी आप यहाँ पर सर्च करके आपके ड्राइवर को फाइंड कर सकते हैं जो आपको ड्राइवर्स चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जस्ट आपको क्लिक करना है।
अगर यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका ये ऐसा नहीं आ रहा है तो ये आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए, या फिर जो मैंने आपको बताया है यहाँ पर डबल फाइव सिक्स सेवन, तो आपको ये यहाँ पर डालना है। यहाँ पर डालने के बाद आप इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ड्राइव जो ड्राइवर डाउनलोड्स का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ड्राइवर्स एंड डाउनलोड पर क्लिक करना है। ओके, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर बोल रहा है कि आपको अगर ऑटोमेटिकली आपके जो laptop के ड्राइवर्स हैं वो उनका अपडेट चाहिए तो आप यहाँ पर क्लिक करके सारे अपडेट्स प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको मैनुअली आपको कोई एक ही ड्राइवर चाहिए, जैसे कि bluetooth का ड्राइवर चाहिए, तो आप यहाँ पर मैनुअली उसको फाइंड कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर फाइंड ड्राइवर पर क्लिक करना है। ठीक है, जो आपके सिस्टम के आ, में ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर उसको डिटेक्ट कर लेगा जो डला हुआ है। और उसके बाद आपको क्या करना है, डाउनलोड टाइप पर आपको ड्राइवर्स चाहिए तो आप यहाँ पर ड्राइवर्स पर क्लिक करोगे। ओके, इसके बाद आपको कैटेगरी के अंदर आ जाना है। आपको यहाँ पर bluetooth का ड्राइवर चाहिए तो हम लोगों को ये नेटवर्क इथरनेट एंड वायरलेस वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। ओके, सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देखोगे कि नीचे कुछ डिफ़ॉल्ट आपको ड्राइवर्स मिल जाएंगे, बट आपको ये नहीं लेने हैं। आपको यहाँ पर क्लिक करना है डबल फाइव सिक्स सेवन, जहाँ पर नाइन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ड्राइवर्स मिल जाएंगे। अगर आपको कोई भी ड्राइवर चाहिए, चाहे वाईफाई का चाहिए, bluetooth का चाहिए, तो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो हम लोगों को फिलहाल bluetooth ड्राइवर चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ये हमारा थर्ड नंबर का bluetooth ड्राइवर है, हम लोग इसको डाउनलोड करेंगे। या फिर यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर कुछ लेटेस्ट आ चुका है, तो हम लोग ये वाला डाउनलोड कर लेंगे, ये वाला रहने देंगे, ये वाला आप दोनों ट्राई कर सकते हो, जो भी चल जाए आपके laptop के अंदर। तो हम लोग अभी लेटेस्ट वाला ही डाउनलोड करेंगे जो bluetooth का ड्राइवर है। ओके, यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर ये डाउनलोडिंग स्टार्ट कर देगा, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ऊपर की तरफ यहाँ पर इसने डाउनलोडिंग स्टार्ट कर दिया है। ये कुछ टाइम लेगा आपका, अगर आपके इंटरनेट पे डिपेंड करेगा आपकी स्पीड कितनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख पा रहे हो कि यहाँ पर इसने डाउनलोड कर लिया है। यहाँ पर जो ये फोल्डर बना हुआ है, हम लोग इस पर क्लिक करेंगे, या फिर आप डाउनलोड फोल्डर के अंदर जाकर भी देख सकते हो। जो ये आपका डाउनलोड फोल्डर है, यहाँ पर आप जाकर देख सकते हो कि जो आपका ड्राइवर है वो डाउनलोड हो गया है यहाँ पर। ओके, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपका ड्राइवर डाउनलोड हुआ है इस पर राइट क्लिक करना है और उस पर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर बोल देना है।
तो ये आपसे परमिशन मांगेगा, अगर आपका नॉन एडमिन है यूज़र तो इसको येस कर दीजिए। तो फ्रेंड्स ऐसे आप इंस्टॉल कर पाओगे, जो आपका लैपटॉप का ड्राइवर है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा, आप उसको प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो। तो इंस्टॉल करने के बाद आपको ये कुछ ऐसा दिखेगा, यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो कि नीचे की तरफ यहाँ पर ब्लूटूथ का यहाँ पर ऐड हो जाएगा आपके सामने, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऐसे आप डाउनलोड कर सकते हो ब्लूटूथ ड्राइवर और उसको इंस्टॉल कर सकते हो। आई होप आप समझ गए होंगे कि आपको ब्लूटूथ ड्राइवर कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा और इससे आपका प्रॉब्लम फिक्स हो गया तो please subscribe my channel, like और share please. Thank you so much.